जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के नेता और प्रधानमंत्री जी भयभीत दिखाई दे रहे हैं, उससे साफ जाहिर हो चुका है कि गुजरात में Congress की सरकार बनने जा रही है। और राहुल जी की मेहनत और जिस प्रकार से उन्होंने वहाँ जो रणनीति बनाई, उसके तहत ये तय हो गया है कि गुजरात में Congress की सरकार बनेगी।
एक्जिट पोल जो है वहाँ लोगों के किए हुए सर्वे हैं। सर्वे में डिफरेंट सर्वेज होंगे जिनके सैंपल्स जो हैं, यदि सैंपल्स अच्छे होंगे तो निश्चित रूप से वो जो है उसके नज़दीक होंगे जो भी परिणाम आएंगे। लेकिन हम ये मानते हैं कि वहाँ पर जो है भारतीय जनता पार्टी जो है गुजरात में जो चुनाव हो रहे हैं उसमें जो है भारतीय जनता पार्टी जो है बहुमत से सरकार बनाने जा रही है।
तो सुना आपने Congress के ऑफिस से रिएक्शन ली तो Congress की गुजरात में सरकार बनती नजर आई और BJP ऑफिस चली गई तो BJP की सरकार गुजरात में बनती नजर आई। लेकिन सच्चाई है कि मतगणना खत्म हो चुकी है, मतपेटियों में ईवीएम के अंदर तमाम वोटर्स अपनी रिएक्शंस को कैद करवा चुके हैं। अठारह को परिणाम आना है, लेकिन उससे पहले एक्जिट पोल आया। ब्रेक से पहले हमने आपको हिमाचल प्रदेश का एक्जिट पोल दिखाए और उसमें पता चला कि पचास से ज्यादा सीटें BJP के खाते में तमाम एक्जिट पोल देते हुए नजर आए। इसी पर लगातार हम बहस कर रहे हैं, मंथन कर रहे हैं कि क्या वाकई में एक्जिट पोल किसी एक पार्टी की लुटिया को डुबा देगा। इस पर लगातार बात करने के लिए BJP नेता शीलदा बाई जी हमारे साथ हैं, Congress नेता राजेश महर्षि जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार मनीष गोदा जी और विश्लेषक के तौर पर ओपी गुप्ता जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गुप्ता जी, स्वागत है सर आपका। ब्रेक से पहले हमने एक्जिट पोल दिखाए थे हिमाचल प्रदेश के, चूंकि आप लेट हुए तो मैं आपसे अब एक रिएक्शन चाहता हूं। छह एक्जिट पोल हमने दिखाए जो एजेंसी न्यूज चैनल्स के साथ मिलकर करती है। छह में से पांच के एक्जिट पोल में BJP को पचास से ज्यादा सीटें हिमाचल प्रदेश में मिल रही हैं और एक के एक्जिट पोल में पैंतालीस से ऊपर हैं। सर, आपको लगता है कि ये जो एक्जिट पोल है ये एक सही आंकलन आपको हिमाचल में कम से कम दिखाई दे रहा है?
बिल्कुल सही है, एक्जिट पोल सही है, लेकिन इसमें आंकड़ा थोड़ा बहुत ये है कि मेरे हिसाब से 40 से 45 के बीच में सीटें आएंगी BJP की।
जी।
कारण क्या है कि थोड़ा बहुत तो लोगों में वो है, लेकिन 40 से 45 से कम नहीं आएंगी। एक्जिट पोल सही है ज़्यादातर सबके, क्योंकि सारे गलत नहीं हो सकते कभी भी।
जी।
और किसी ने भी Congress को नहीं बताया कि भाई Congress का कुछ आएगा। लोगों में आक्रोश भी है तो थोड़ा BJP के प्रति है, लेकिन ये नहीं कहते कि भाई Congress का सही है।
जी।
Congress के प्रति किसी ने सहानुभूति नहीं दिखाई।
तो सर बताइए जरा, अभी हाल ही में नए अध्यक्ष बने हैं Rahul Gandhi जी, तो ठीकरा किसके सिर पर फूटेगा, मुख्यमंत्री के सिर पर या अध्यक्ष साहब के?
नहीं, अध्यक्ष का ही है सारा रोल, तो हर जगह जो अभी है अध्यक्ष का ही है। अभी तो यही माना जाएगा कि अध्यक्ष ही है।
तो ये हार Rahul Gandhi के खाते में आएगी?
बिल्कुल बिल्कुल राहुल।
राजेश जी, ये हार Rahul Gandhi के खाते में आएगी सर?
देखिए, ये इनकी अपनी पर्सनल ओपिनियन है।
गिनना पड़ेगा।
मैंने आपको पहले भी बताया, हमारी पार्टी में जो भी ताकत है वो कार्यकर्ताओं की ताकत है। Rahul Gandhi जी भी हमारी पार्टी के बड़े कार्यकर्ता हैं, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, परंतु ये जिम्मेदारी हम सब कार्यकर्ताओं की है।
जी। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं और गुजरात का एक्जिट पोल हम आपको दिखाना शुरू करते हैं, क्योंकि गुजरात का जो एक्जिट पोल है वो काफी कुछ बयां करता नजर आता है। सबसे पहले मैं आपको चाणक्य का एक्जिट पोल दिखाता हूं जो गुजरात के अंदर किया गया। गुजरात में चाणक्य का एक्जिट पोल कहता है कि BJP 135 सीटों पर जीतेगी, Congress सैंतालीस पर, अन्य यहां पर जीरो होंगे। अब जरा इसको अंदाजा लगाइए, क्योंकि चाणक्य के बारे में ज्यादातर यह भी कहा जाता है कि 80% इसका एक्जिट पोल सही होता है, लेकिन जो एक्जिट पोल यहां पर आया है उसके मुताबिक जो 2012 में BJP के पास सीटें थी उससे भी ज्यादा सीटें आती यहां पर नजर आ रही हैं, क्योंकि 2012 में 119 सीटें BJP के पास थी और इस बार 135 सीटें, Congress के पास सत्तावन सीटें थी, इस बार सैंतालीस सीटें, अन्य पिछली बार दो या तीन थे, इस बार जीरो है। तो ये चाणक्य का एक्जिट पोल हम आपको दिखा रहे हैं। राजेश जी, आपसे मैं रिएक्शन इस पर चाहूंगा। सर, गुजरात में कहा जा रहा था कि Congress 100 प्लस होगी, अगर चाणक्य के एक्जिट पोल को माना जाए गुजरात के नजरिए से, तो आपको लगता है कि यह सही है?
देखिए, ये बिल्कुल गलत है। और ये गलत क्यों है इसका मैं आपको एक छोटा सा आकलन देता हूँ कि जब Narendra Modi जी ने खुद ने चुनाव लड़ा था तब उस टाइम उनको 41% वोट मिला था।
जी। जी।
आज की डेट में सील धाबाई जी और ये विश्लेषक महोदय गुप्ता जी भी इस बात को मानेंगे कि पाटीदार वहाँ पे 14% है, ठाकुर वहाँ पे 19% है, मुसलमान 9% है और 7% एससी के हैं जो जिग्नेश मेवाणी के हैं।
जी।
इन सबको टोटल करने के बाद अगर आप प्रीवियस वाली स्थिति को भी मानते हैं तो Congress का अगर परंपरागत वोट को भी 3-4% जोड़ें तो ये 49% तक पहुंच जाता है, जो कि पूरे हिंदुस्तान को नजर आ रहा है, पूरी मीडिया को नजर आ रहा है। और Rahul Gandhi जी को जो रेस्पॉन्स मिला है उसमें भी आपके सामने है कि हार्दिक पटेल, जिग्नेश मेवानी और अल्पेश ठाकुर।
जी। सर, आपके हिसाब से आंकड़ा क्या होना चाहिए?
हमारे हिसाब से ये आंकड़ा 100 तक टच करना चाहिए और ये टच करेगा।
जी।
हमारे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने वहाँ ज़बरदस्त मेहनत की है।
जी।
राजस्थान के यहाँ के जितने भी एस्टेब्लिश लीडर हैं उन सबको बुलाया गया।
सर, मैं अपने पैनल प्रोड्यूसर को कहूंगा जरा विंडो में चलाइए चाणक्य के अंदर किस तरीके का एक्जिट पोल यहां पर आया है, ताकि मेरे साथ जो मेहमान हैं और दर्शक जो हैं वो भी देखते रहें कि चाणक्य का एक्जिट पोल लगातार क्या कुछ कह रहा है। राजेश जी, आपके हिसाब से एक्जिट पोल कह रहा है कि हंड्रेड से ज्यादा सीटें Congress की वहां पर आएंगी?
यस, बिल्कुल, मैं मैं नहीं कह रहा,
सर, इंटरनल कोई सर्वे तो Congress ने भी कराया होगा वहां पर।
नहीं, Congress ने इंटरनल सर्वे कराया है। उसके अलावा आप सिंपल सी गणित मानिए, ये तो आप भी मान रहे होंगे कि जो पाटीदार समाज का 14% है, 19% जो दूसरे ठाकुर समाज का है, 7% जो दूसरे एससी समाज का है, उसके अलावा 9% मुसलमान है।
जी।
इन सबको अगर जोड़ लेते हैं तो ये भी 49% पहुंच जाता है।
तो सर, आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये सब Congress को मिलेंगे?
ये आपके सामने सारी चीजें कि पाटीदार जो है जिस तरीके से उन लोगों के साथ किया गया और जो लाखों की तादाद में पब्लिक के सामने आए हैं, उन्होंने अपनी रैलियां की है, उनके नेताओं ने जब एस्टेब्लिश लीडर ने हार्दिक पटेल और उनके साथ वालों ने सारी बातें कह दी कि कुछ भी हो जाए भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे, Congress के साथ बैठ करके उनकी आरक्षण के मुद्दे पे बातचीत हो गई, तो ऐसा कतई नहीं हो सकता कि जो कुछ दिख रहा है वैसा वोट नहीं पड़े।
जी। जी। मनीष जी, क्या वाकई में आपको लगता है कि सर ये 135 सीटें जो चाणक्य दिखा रहा है इसके साथ कुछ ऊपर नीचे वहां पर होता हुआ नजर आ सकता है, या फिर Congress वहां पर सरकार बनाने की स्थिति में आपको लग सकता है और ये पूरा उलट हो सकता है?
नहीं, पूरा तो देखिए उलट तो संभावना मुझे तो नहीं लगती पूरा उलट होने की। Congress के खुद के लोग, Congress के लोग सौ से ज़्यादा सीटें नहीं मान रहे, अपनी सौ के आसपास की सीटें मान रहे हैं, तो पूरा उलट होने की तो कोई संभावना नहीं है।
जी।
और BJP को भी मुझे नहीं लगता 135 के आसपास हो जाएगी, इतना तो नहीं लगता। चाणक्य के सर्वे पहले काफ़ी हद तक सही जाते रहे, लेकिन फिर भी 135 गले नहीं उतर रहा है, क्योंकि मौजूदा स्थिति और जिस तरह का नेक टू नेक चल रहा था वहाँ पे, वो उसको देखते हुए नहीं लग रहा।
जी। आपको लग रहा है सत्ता की लहर में बह गए?
नहीं, ऐसा भी नहीं है। सत्ता की लहर में अपन हम, हम उन एजेंसी पे कोई टिप्पणी नहीं कर सकते, और वो
देखिए, सत्ता की लहर होती, विकास के नाम पे चुनाव ही नहीं लड़ा गया।
सर कुछ तो फर्क पड़ता होगा सर, कुछ तो फर्क पड़ता होगा।
वो कुछ ना कुछ उनकी मेथोडोलॉजी रही होगी,
नहीं, अब मैं
जी जी ठीक है।
कुछ ना कुछ मेथोडोलॉजी रही होगी, तो अपन ये नहीं कह सकते कि सत्ता की लहर में बह गए।
शीलदा भाई जी, 150 प्लस का वहां पर आंकड़ा दिया गया था, एक टारगेट BJP ने दिया था। अब चूंकि चाणक्य सबसे ज्यादा दिखा रहा है, वो भी 135 ही वहां पर दिखा रहा है, तो 150 तो वहां पर मिली नहीं एक्जिट पोल के मुताबिक। लेकिन फिर भी क्या वाकई में आपको लगता है कि पिछले चुनाव में जब खुद प्रधानमंत्री मोदी वहां से मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उनके चेहरे के साथ जब चुनाव लड़ा गया था तब 119 सीटें आई थी, इकतालीस फीसदी वहां पर वोट शेयर था।
इकतालीस और फोर्टी वन परसेंट।
इस बार ये वोट शेयर लगभग इक्यावन के करीब दिखाया जा रहा है, 135 सीटें हैं। जनता वहां की जानती है कि प्रधानमंत्री मोदी वहां पर मुख्यमंत्री नहीं होंगे, कौन होंगे ये कोई नहीं जानता है, फिर भी इतनी सीटें आ जाएंगी मैम, लगता है आपको?
नहीं, बिल्कुल मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि जिन मुद्दों को लेकर Rahul Gandhi पाटीदारों के दम पर चुनाव को ये अपनी तरफ मोड़ता हुआ समझ रहे थे कि, लेकिन इस हकीकत ये है कि पाटीदार आज भी भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, क्योंकि जब आंदोलन हुआ था तो सरकार से समझौता हुआ था और वो जो भी उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेस्ट दिया जा सकता था वो दिया।
जी।
मैं ये पूछना चाह रही हूँ, ये बैठे हैं Congress के, कि ये जो कौन सा इनके पास फॉर्मूला है जो पाटीदारों पर ये कह रहे हैं कि हम आपको आरक्षण दे देंगे। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि 50% से ऊपर नहीं जा, जा सकता।
अब छोड़िए ना मैम, इन चीजों को छोड़ दीजिए, फिर उसको फिर उसको राजस्थान के संदर्भ में बात कीजिए मैम, मैं उन चीजों पर नहीं जाना चाह रहा।
नहीं तो फिर वो कैसे भी पाटीदार पे नहीं तो वही तो कह रही हूँ ना मैं, नहीं नहीं इससे जुड़ा हुआ
किस फॉर्मूले के आधार पर आप यहां पर पचास फीसदी से ज्यादा गुर्जर समाज को देने की बात करते हैं?
नहीं तो देखिए मेरी पूरी विजय जी मेरी बात सुन लीजिए। तो वो Rahul Gandhi ये बताते तो सही उनको कि क्या फॉर्मूला है जो आप देंगे पाटीदार हमारी तरफ आ जाएंगे, पाटीदार हमारी तरफ है।
अब मैम देखिए, मैं जनता के मैं जनता जनता के नजरिए से मैं आपसे बात कर रहा हूं मैम, क्योंकि पॉलिटिशियन के तौर पर करूंगा तो बयानों में इतने अंतर आ जाते हैं कि जनता हमेशा ठगा महसूस करती है, लेकिन वादों के दम पर ही वोट मिलते हैं।
हाँ। अच्छा, दूसरी बात, मेरी पूरी बात विजयंती में
गुप्ता जी, गुप्ता जी सर, आपको लगता है कि 135 सीटें BJP को वहां पर मिल जाएंगी इतना चेहरा बदलने के बाद?
नहीं, 135 का तो मेरा भी नहीं है, लेकिन एक से 105 से 115 सीटें तो मिलेंगी, क्योंकि मैं भी दो अहमदाबाद, सूरत और बड़ौदा तीन सिटियों में मैं जाके आया था इस चुनाव के दौरान ही, अपने पर्सनल कामों से गया था, लेकिन मतलब मैंने वहाँ लोगों से सबसे बात की, सब लोगों का कहना तो ये थोड़ा BJP से वो वो जरूर थे, मतलब कह रहे नहीं साहब इस बार वोट देने के मैं किसको दोगे, ये उनके पास जवाब नहीं था।
यानी कि सरकार तो आसानी से बन जाएगी। जी।
मतलब Congress के प्रति उनका कोई सहानुभूति नहीं थी या Congress को वोट देने का किसी ने नहीं कहा। ये तो कहा साहब ऐसा हुआ है हमारे साथ ऐसा हुआ है, थोड़े असंतुष्ट जरूर थे, लेकिन ये कोई भी नहीं बोला मेरे को कि हम Congress को वोट देंगे।
जी।
और पाटीदारों की जहाँ तक बात है,
ठीक है गुप्ता जी, मैं आपको रोक रहा हूं, एक मिनट के लिए बस मैं रोक रहा हूं।
विजेंद्र जी,
मेरे साथ बीकानेर से खालिद कुरैशी जी जुड़ गए हैं। खालिद जी बताइए क्या कुछ कहना चाहते हैं सर?
सर नमस्कार।
नमस्कार
सर जहाँ तक आज तक देखा गया है, सबके सामने दुनिया जानती है, मीडिया का सर्वे जब भी हुआ है मतलब उसमें सच पाया गया है।
सर, सच पाया गया है।
दूसरा मैं कहना चाहूँगा, कोई भी मतलब कोई हार्दिक पटेल हो या कोई और दूसरे समाज का नेता, उसके कहने से अगर कोई पूरे समाज किसी पार्टी को वोट देगा तो वो गलत है।
जी।
हर घर का हर एक मतलब एक चौधरी होता है, हर घर में नेता है, तो वो अपनी मर्जी से जनता अपनी अपनी मर्जी से वोट देती है, किसी हार्दिक पटेल या किसी दूसरे नेता के कहने से नहीं देगी जनता।
जी। जी बिल्कुल खालिद जी, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। वाकई में आपने सही कहा कि देश के अंदर राजनीति अब जमीन तक इतनी पहुंच चुकी है कि हर घर में डिसीजन लिया जाता है और एक घर में भी चार डिसीजन हो सकते हैं। बेटा कह सकता है कि मैं इसको वोट दूंगा और जो फादर हैं वो किसी और को भी वोट दे सकते हैं, यहां तक कि फ्रीडम देखी जाती है। लेकिन शीलदा बाई जी, शीलदा बाई जी, मैं कह रहा हूं कि अगर 135 सीटें वहां पर आई तो इसमें कोई किंतु परंतु है ही नहीं कि मोदी मैजिक वहां पर, मोदी लहर वहां पर चली है।
विजेंद्र जी मैं एक बात मैं एक बात और कह जी एक
लेकिन अगर ये 105 सीटें आए, सरकार तो BJP की बन जाएगी, लेकिन क्या ये फिर हार नहीं होगी?
नहीं, देखिए विजेंद्र जी कि जो मैं जीत का जो दावा कर रही हूँ और जो संख्या मैं मैं, मैं
राजेश जी देखिए, राजेश जी इसमें भी खुश हैं कि वो सरकार ना बना पाए तो कम से कम Rahul Gandhi का चेहरा बच जाए कि देखिए हमने 10 सीटों को बढ़ा लिया।
नहीं नहीं देखिए मेरी नहीं नहीं देखिए जो हमारा जो
ये तो आप तय मान करके चलिए कि Congress की सीट हर हालत में बढ़ेगी।
नहीं मैं बत, अपना
exit poll अपनी
सर ये
मैं बताती हूँ ना
जगह है और
मानना भी चाहिए
हम कैसे जीत रहे हैं,
जो पब्लिक का
Congress की तरफ से, वरना बड़ी दिक्कत होगी।
मैं बता रही हूँ ना आपको कैसे हम जीत रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसी कोई दिक्कत आने वाली
जी
देखिए जिस
नहीं
जी
तरह से हमारा बूथ मैनेजमेंट है, जिस तरह से हमारी जो व्यूह रचना है, इसमें छोटे बूथ स्तर के कार्यकर्ता से लेकर प्रधानमंत्री तक,
सही शब्द इस्तेमाल किया मैम आपने, व्यूह रचना,
व्यूह रचना।
कार्यकर्ता तक व्यूह रचना जो बिल्कुल हमारा एक एक कार्यकर्ता में एक एक कार्यकर्ता तक पहुंचे और जो भी एक एक मिनट देख नहीं नहीं देखिए छोटे से देखिए जो अगर चुनाव जीतते हैं तो हमारे छोटे से छोटे कार्यकर्ता का भी इसमें सहयोग है, उसका योगदान है।
व्यूह रचना सही शब्द है मैम बिल्कुल, क्योंकि जल थल जल थल वायु में तो चुनाव लड़ा गया है। शीलदा भाई जी, जल थल वायु में तो चुनाव लड़ा है मैम, जंग लड़ी है, चुनाव लड़ा वहां पर। जी।
इसमें जितने भी हमारे छोटे मैंने कहा जैसे छोटे से लेके बड़े तक कार्यकर्ता Narendra Modi जी तक, उन सबका योगदान है। और हम जो है जीत का श्रेय कार्यकर्ताओं को देते हैं, हमारे कोई नेता अपना श्रेय नहीं लेते।
ये बताइए राजेश जी को मिठाई खिलाएंगे नहीं खिलाएंगे?
देखिए ऐसा है, मिठाई तो हम
शीलदा भाई जी, राजेश जी को मिठाई
बिल्कुल खिलाएंगे ना, बिल्कुल
नहीं नहीं
खिलाएंगे नहीं खिलाएंगे?
खिलाएंगे, अब
मिठाई मिठाई
क्योंकि वो देखिए
जीतेंगे तो बनता है,
मिठाई सीधा
आपके पक्ष में भी बात कर रहे हैं, वो
जनते
नहीं नहीं मैं
कह रहे हैं कि हमें तो
जनता
कह रहा हूं मिठाई
दो चार सीट बढ़ा के दे दो बस, सरकार
बनता है।
नहीं नहीं मिठाई मिठाई नहीं नहीं ऐसा कतई नहीं हो सकता।
अपनी बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। एक और मैं एक्जिट पोल आपको दिखाता हूं, exit poll India Today Axis का एक्जिट पोल मैं आपको दिखाता हूं, क्योंकि चाणक्य के एक्जिट पोल के अंदर BJP को 135 सीटें मिली तो इंडिया टुडे के इंडिया टुडे एक्सिस के एक्जिट पोल के अंदर BJP को निन्यानवे से 113 सीटें मिलती नजर आ रही हैं, Congress के लिए अड़सठ से बयासी, अन्य एक से चार।
देखिए सुनिए, इनके इनके इन इनके मुख्यमंत्री की सीट
राजेश जी जरा देखिए, Rahul Gandhi जी का असर यहां पर नजर आ रहा है। इंडिया टुडे एक्सिस का जो एक्जिट पोल है, BJP सरकार तो बना रही है, Rahul Gandhi बचते भी नजर आ रहे हैं। राजेश जी रिएक्ट कीजिए।
देखिए, ये एक्जिट पोल जो है धीरे धीरे बढ़ेगा और जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन आप लोगों को वास्तविकता में मालूम पड़ेगा कि मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाह रहा हूं कि जो गुजरात के मुख्यमंत्री है रूपाणी जी, वो अपने क्षेत्र को छोड़ करके नहीं जा पाए कहीं प्रचार करने के लिए।
जी।
वो बोलना क्या चाहते हैं, उनकी जबान से क्या निकलता है, ये आप लोगों से छुपा हुआ नहीं है। ये पूरा का पूरा जो भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव लड़ा, जैसा अभी इन्होंने व्यू रचना का शब्द इस्तेमाल किया, तो केवल मात्र ये जुमलों के आधार के ऊपर चुनाव लड़ने का प्रयास किया गया।
तो Rahul Gandhi अभिमन्यु बन गए सर।
जनता समझती है ना, जनता को
नहीं नहीं, जनता जनता समझती है,
राजेश जी,
समझती है।
जनता समझती है और
राजेश जी,
राहुल की
जनता ने
राजेश जी, चिल्दा भाई
बातों में लोगों को
जनता ने धीरे,
जी रुकिए जरा।
विश्वास नहीं था,
हाँ।
राजेश जी, अगर व्यूह रचना आप इसको कहेंगे तो यह माना जाए अगर Congress वहां पर हार गई तो Rahul Gandhi अभिमन्यु बन गए,
नहीं, Rahul Gandhi अभिमन्यु नहीं बने, बल्कि Rahul Gandhi जी भगवान क...
जिसमें फंसते चले गए, रैलियां करते चले गए, एग्जिट प्लान नहीं मिल पाया।
नहीं नहीं, रस रेलियां रेलियां ऐसे ही नहीं करते चले गए।
उनका जनेऊ काम नहीं आया, उनका मंदिर जाना काम नहीं आया,
रेलियां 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 तब बढ़ती गई जब पब्लिक ने उनका समर्थन दिया।
जी।
रेलियां तब बढ़ती गई जब लोग बाग और समाज उनके साथ आकर के खड़ा हुआ।
जी।
जीएसटी का जो मुद्दा था और जो इन्होंने नोटबंदी करी, उसका जो लोगों में गुस्सा था, उन गुस्से के आधार पर ये रैलियों में भीड़ बढ़ी
नहीं, कोई असर ही नहीं
अच्छा सर ये
है और
था, कहीं
बताइए, अगर अड़सठ
उसी के कारण से जो
कोई असर नहीं था,
से बयासी,
है,
कहीं भी नहीं था।
अड़सठ से बयासी जिस तरीके से इस एक्जिट पोल के अंदर नजर आ रहा है, इसको Rahul Gandhi की जीत मानेंगे?
हाँ, हंड्रेड परसेंट राहुल जी की जीत मानेंगे, कार्यकर्ताओं की जीत मानेंगे, गुजरात की जनता की जीत मानेंगे कि एक भारत के जो प्रधानमंत्री, सर आप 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 मेरी बात को समझने का प्रयास
सर लेकिन सरकार तो BJP की बनेगी इस आंकड़े के हिसाब से।
Rahul Gandhi कोई विजन नहीं दे पाए, जनता के सामने कोई बता
करिए कि Rahul Gandhi
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
नहीं पाए कि हम क्या मुद्दे लेके आएंगे, क्या करना चाहते हैं आपके।
मनीष गोदा जी, मनीष गोदा जी, सर ये आपको थोड़ा सा तार्किक लगता है जो आंकड़ा अब यहां पर निकल के आया,
हाँ, ये कुछ तार्किक लगता है।
ये आपको लगता है सही? इंडिया टुडे एक्सिस का जो एक्जिट पोल है कि निन्यानवे से एक सौ तेरह BJP, Congress अड़सठ से बयासी, अन्य एक से चार।
निन्यानवे निन्यानवे से बिल्कुल बिल्कुल निन्यानवे से एक सौ तेरह, मतलब ये कुछ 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 मतलब लगता है कि वास्तविकता के नज़दीक है।
जी,
और अब हार और जीत देखिए जितने भी, हाँ नहीं <laughs> इज्जत भी बच जाएगी।
इससे दोनों की इज्जत भी बच जाएगी।
हाँ ये कह दीजिए आप दोनों में जनता ने जनता ने जो है बराबर बराबर सब बांट दिया कुछ कुछ,
हमारी तो इज्जत और बढ़ रही है, लगातार 22 साल से इज्जत बढ़ रही है।
जी
और दोनों की बात भी रह गई। जो इतनी ज़बरदस्त लड़ाई हुई थी, हो सकता है ये चुनाव परिणाम आ जाए तो आपस में कुछ रिश्ते और बेहतर हो जाएंगे।
जी जी गुप्ता
तो
गुजरात की जनता पूरे हिंदुस्तान में मैसेज देगी।
जी, गुप्ता जी, गुप्ता जी, अगर ये आंकड़ा जो यहां पर इंडिया टुडे एक्सिस का है, अगर ये सही निकला तो ये कहा जाएगा Rahul Gandhi की तरफ से, Congress की तरफ से कि हार के जीतना, जीतकर हारने वालों को बाजीगर कहते हैं,
ऐसा कुछ नहीं है भी।
क्योंकि आंकड़े बढ़ गए तो वो जीत गए और फिर भी हार गए तो बाजीगर होंगे, अध्यक्ष होंगे।
अब ऐसे तो एंटी इनकम्बेंसी के दो चार सीटें उनको एक्स्ट्रा मिल सकती है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है वहां पर। मैं ये कह रहा हूँ कि कोई भी लोग इस बात पर तैयार नहीं है कि हम Congress को देंगे।
जी
मतलब पाटीदारों से मैं बात किया, अरे साहब ये झांसे देते हैं Congress वाले भी, कहाँ से देंगे हमको, उनको कोई कोई उस पर एग्री नहीं हुआ मेरे से कि भाई वो हम मतलब Congress को इस कारण वोट देंगे।
उनका Congress का 10 साल के सेंटर का जो इतिहास रहा।
जी ठीक है, एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुकना पड़ रहा है। दो एक्जिट पोल हमने आपको दिखाए, लेकिन कुछ और एक्जिट पोल्स हैं जो अलग-अलग मीडिया संस्थानों के अलग-अलग एजेंसियों के साथ मिलकर किए गए हैं। क्या वो Congress को राहत पहुंचाते नजर आते हैं? और सबसे दिलचस्प है योगेंद्र यादव का आंकलन, वो क्या कुछ कहता नजर आता है, क्योंकि वो अपने ही अलग अंदाज में विश्लेषण भी करते हैं, आंकड़े भी जुटाते हैं और फिर एक प्रेडिक्शन भी करते हैं। ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
एक्जिट पोल पहले तो वो सही होते हैं जो जनता के बीच में सही सर्वे जिनका होता है, क्योंकि वो लोग जनता के बीच में जाके हकीकत को देखते हैं और हकीकत को बयां करते हैं।
जनाधार को एक्जिट पोल से कतई नहीं समझा जा सकता। पहले की बातें अलग थी, आजकल तो बिल्कुल ये संभव नहीं है, क्योंकि आजकल तो ये मैनेज होने लग गए। एक्जिट पोल बनाने वाली संस्थाएं या मीडिया या जो भी एक्जिट पोल निकालती हैं वो कहीं ना कहीं मैनेज की भी होती हैं।